तो जो लोग दूसरों के घरों में जाके काम कर रहे हैं, एक बार उनके वर्क को तो आप रिकॉग्नाइज कर लो। दूसरा राइटर यहाँ पे भी बोलना चाह रही हैं कि कुछ ये जो होम मेकर्स हैं, जो लोग ये होम मेकर्स हैं, ये इन लोगों के साथ में जो चीटिंग होती है ना कि हर बार इनको अनफेयर ट्रीटमेंट मिलता है। शॉर्ट चेंज का मतलब होता है कि इनके साथ में जितना ये डिज़र्व करते हैं उतना इनको पेमेंट नहीं मिलता। तो आप इस पर भी तो ध्यान दो। आज जो तमिलनाडु में औरतें हैं ना, उन लोग, उन पर कर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। वजह क्या है उनकी कि जो वो अपने बच्चों को पढ़ाना चाहती हैं या फिर जो घर पर उनके खुद के खर्चे हैं, हॉस्पिटल के जो एक्सपेंसेस हैं, उनको पूरा करने के लिए वो लोन लेना पड़ता है उनको। और जब वो लोन लेती हैं तो फिर उसके बाद में उनके साथ उनके ऊपर कर्जे का भार लगातार बढ़ता चला जाता है और टाइम पर फिर वो रीपे नहीं कर पाती हैं। और वो पेमेंट जो होता है ना स्कूल एजुकेशन का, वो किसको दिया जाता है? जो हाईली फ़ी, हाई फ़ी जो चार्ज की जाती है प्राइवेट एजुकेशन के थ्रू या प्राइवेट हेल्थ केयर के थ्रू, उस पर भी तो ध्यान दे सकते हो। और दूसरी तरफ कास्ट सिस्टम के चलते जहाँ पे अपर और लोअर कास्ट के बीच में अभी भी डिस्क्रिमिनेशन है, वहाँ पर भी पार्शियलिटी बहुत ज़्यादा देखी जा रही है। तो एक चीज़ तो देखो आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि सबसे ज़्यादा वल्नरेबिलिटी कौन से सेक्शन की है हमारे इंडिया में। तो देखो हमारे सेक्शन, हमारे इंडिया में मोस्ट मार्जिनलाइज्ड ग्रुप जो है वो है वुमेन्स ऑफ डिप्रेस्ड क्लास, जिनको अभी भी बिल्कुल हाशिए पे रखा हुआ है, बिल्कुल साइड में किया हुआ है। तो बेसिकली राइटर सीधा तंज ये मार रही हैं, कमेंट ये कर रही हैं कि जो द्राविडियन मॉडल है ना, जहाँ पर जेंडर, जेंडर्ड कैरेक्टर देखने को मिलता है, हर जगह पे पार्शियलिटी देखने को मिलती है, तो वहाँ पर इस तरीके की वेलफेयरिज्म आ रही है कि हाँ जो हाउस वर्क है उसके लिए पेमेंट देना चाहिए, वो वाकई में प्रेज वर्ती है, उसकी बड़ाई होनी चाहिए। बट रियलिटी क्या है उस पर भी तो ध्यान दो, आप इग्नोर मत करो, जो चीज़ें ऑलरेडी हैं उनको तो कम से कम फुलफिल करो। अगर आप पीडीएस के थ्रू फ्री में या सस्ते में अनाज मुहैया करा रहे हो या फिर कोई भी ऐसी स्कीम चला रहे हो जिससे कि हाउस होल्ड को कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंफर्ट मिल जाए, जैसे कि कई बार गुड्स प्रोवाइड की जाती हैं, कई बार मिक्सर ग्राइंडर ये प्रोवाइड कर दी, कई बार बकरियां गायें ये दे दी जाती है गवर्नमेंट के द्वारा या फिर जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके द्वारा, तो इन पर आप ध्यान रखो। तो जो बेसिकली जो रेसिपिएंट्स हैं, जो रिसीव कर रहे हैं ना, आप उनकी जो प्रॉब्लम है, डेली रूटीन की जो प्रॉब्लम है, उनको रिकॉग्नाइज करके काम करो ना। क्यों ये आप फ्रीबीज बांट रहे हो, इनसे क्या फ़ायदा होने वाला है? केवल दो दिन के लिए वोट मिल जाएगा और जो वोट देने वाले हैं उनको भी लॉन्ग टर्म में ज़्यादा कोई फ़ायदा नहीं होगा। रही सही में जो वर्किंग कंडीशन है, चाहे वो सैनिटरी वर्कर हो या फिर कोई भी फायर वर्कर हो या कोई भी डोमेस्टिक वर्क में इन्वॉल्व जो लेबर है, उनको कैसी कंडीशन मिलती है, बिल्कुल पैथेटिक प्रिकेरियस कंडीशंस में उनको काम करना पड़ता है, तो उनकी सेफ्टी इंश्योर करना। रही सही में जो वर्क प्लेसेस है वहाँ पर जो सेक्सुअल हरासमेंट का सामना करना पड़ता है उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। साथ में जो माइग्रेंट लेबर्स हैं आप उनको रिकॉग्नाइज करो ना। आज अगर तमिलनाडु की बात की जाए, जहाँ की हम पॉलिटिक्स की बात की जाए, बोलो वहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं वो माइग्रेंट वर्कर्स ही करते हैं, हाउस वर्क में कम से कम घर पे जो काम किए जाते हैं। तो उस चीज़ पर हमें माइग्रेंट्स को हम एक तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते हैं, और वो भी पर्टिकुलरली माइग्रेंट वर्कर्स में भी कौन, फीमेल्स, ठीक है। तो इस वर्कफोर्स को आप ध्यान में रखो। देखो माइग्रेशन का जो माइग्रेंट क्राइसिस हमने कोविड नाइन्टीन पे देखा था उसको भी रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है। तो देखो एक तरीके से हाउस होल्ड बेस्ड वेलफेयरिज्म की जो बातचीत की जा रही है ये कहीं ना कहीं एक कुटिलता है, साइनिसिज्म है कि कहीं ना कहीं हाँ बस पागल बनाना है, वोट लेना है। चलो एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि पिछले कुछ सालों के अंदर स्टेट में तमिलनाडु पर्टिकुलरली बात की जा रही है कि जो लिकर सेल है, दैट मीन्स वाइन की जो सेलिंग है वो बोला है स्टेट के लिए कहीं ना कहीं, देखो अभी हमने बात की थी प्रीवियस आर्टिकल में ही कि वैट और सेल्स टैक्स के बेसिस पे लिकर पे इन पे सीधा राज्य सरकारों को क्या इनकम होती है, बट लिकर जो है वो एक घर की जो इनकम है उसको बिल्कुल उड़ा ले जाती है, बाहर ले जाती है, बर्बाद कर देती है घरों को। तो लिकर को रिप्लेस करके अगर सरकारों ने एडिबल पीडीएस राइस प्रोवाइड कर दिए तो वो भी कोई लॉन्ग टर्म में थोड़ा ना चलेंगे, वो भी तो केवल शॉर्ट टर्म में ही है। लॉन्ग टर्म के लिए तो जो एग्जिस्टिंग वर्कफोर्स है उसकी वेलफेयर के लिए काम करो, उनको जो रिक्वायरमेंट है, उनकी जो वर्किंग कंडीशंस है उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। इससे क्या होगा कि वो केवल एक साल के लिए ज़िंदा रहने के लिए नहीं है यहाँ पर, उनको बहुत लंबा ज़िंदगी जीनी है, तो उनकी वेलफेयर के लिए, उनकी वर्किंग के लिए, उनको जॉब अपॉर्चुनिटी दो, उनकी अपलिफ्टमेंट की ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है डेवलपमेंट विद बिलोंगिंग। ये आर्टिकल लिखा हुआ है डेप्टी सीएम ऑफ हरियाणा। उन्होंने ये कहा कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से जितना भी स्लो डाउन आया है उसका असर हरियाणा पर भी बहुत ज़्यादा पड़ा है। तो उसके चलते हमारे यूथ की जो एस्पिरेशंस हैं उनको पूरा करने के लिए हमने अभी कानून लेके आए हैं हम Haryana state employment local candidate act 2020। इसमें एक तो ये मुद्दा बता रहे हैं कि हरियाणा जो है वो उसका बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ी एग्रीकल्चरल लैंड जो है वो एनसीआर में चला गया, जो नेशनल कैपिटल रीजन में उसमें चला गया। तो उससे क्या हो गया, बोला एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो हमारे यूथ के लिए प्रोडक्टिव नहीं रहा। तो इसके चलते प्राइवेट सेक्टर आज हरियाणा में बहुत इन्वेस्टमेंट लेकर के आ रहा है, बहुत पैसा लेकर के आ रहा है, और हरियाणा जो है वो डेवलपमेंट के इंडेक्सेस में टॉप स्टेट्स में कंसिडर होता है। तो उसके चलते हमारे पास में ज़मीनों की कमी है और दूसरे हमारे यूथ की एस्पिरेशंस भी पूरी नहीं हो पा रही है, जॉबलेसनेस ज़्यादा हो रही है। तो उसके चलते हमें हमारे यूथ को जॉब इंश्योर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। फिर ये बोलते हैं कि मेरा खुद का इलेक्शन कैंपेन भी था जिसमें मैंने काम करने की कोशिश की। मैंने ये कहा था कि मैं यूथ के लिए जॉब इंश्योर करूँगा, प्राइवेट सेक्टर में भी आपको जॉब प्रोवाइड करूंगा। बेसिकली प्रोविज़न आपको पता होना चाहिए कि पचास हज़ार से कम सैलरी वाली जो भी जॉब्स हैं पर मंथ, ठीक है, उनके अंदर 75% रिजर्वेशन रखा गया है हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा, जो भी प्राइवेट इंडस्ट्री हरियाणा में काम कर रही है उसके अंदर, ठीक है। हरियाणा के जो और डोमिसाइल बेस्ड, दैट मीन्स कि जो लोग हरियाणा में रह रहे हैं या फिर पिछले पाँच सालों से रह रहे हैं या हरियाणा के रहने वाले ही हैं। तो कहने का मतलब कि यहाँ पर डोमेस्टिक मतलब डोमिसाइल बेस्ड ये रिजर्वेशन का पॉइंट दिया जा रहा है राइटर, ये जो डेप्यूटी सीएम है उनके द्वारा। साथ में ये भी बोल रहे हैं कि जो एम्प्लॉयर्स हैं उनको भी हम यहाँ पर इंसेंटिवाइज करते हैं कि साल में एक बंदे को जॉब देने के लिए हम अड़तालीस हज़ार रुपये एम्प्लॉयर को देते हैं, उस कंपनी को प्रोवाइड करते हैं। तो उसी से लेकर, और वो जो एक्ट है Haryana enterprises and employment policy 2020 के तहत कि अड़तालीस हज़ार रुपये हम उस एम्प्लॉयर को, उस जॉब गिवर को दे, देते हैं जो कि एक बंदे को जॉब देता है एक साल के लिए। बोले इसी चीज़ का कहीं ना कहीं हमारे यूथ की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए हमने ये प्रोविज़न लाए हैं। साथ में ये मध्य प्रदेश हो गया, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, गुजरात, महाराष्ट्र, बोला इन स्टेट्स ने भी तो प्रोविज़न किया है, हम कोई अलग थोड़े ना है। तो डोमिसाइल बेस्ड अगर बेनिफिट्स किसी को दिए जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट के प्रीवियस कई वर्डिक्ट्स ऐसे हैं, नाम तो नहीं बता रहे हैं वर्डिक्ट्स का, बस बोल दिया, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के कई वर्डिक्ट्स ऐसे हैं जिनके बेसिस पे ये रिजर्वेशन हम दे रहे हैं। फिर लास्ट में आते आते ये भी बोल रहे हैं कि अगर कोई भी प्राइवेट इंडस्ट्री बाहर से किसी को हायर करना चाहती है, जो एम्बिट अभी रिजर्वेशन वाला था उसमें, तो वो इंडस्ट्री के जो, जो भी एम्प्लॉयज़ हैं या फिर जो भी सीईओज हैं उनको डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर से बात करनी पड़ेगी और अप्रूवल लेना पड़ेगा कि हाँ वो बाहर से दूसरे स्टेट के लोगों को हायर करना चाह रहे हैं। साथ में स्टेट में जो 75% रिजर्वेशन दिया गया है उस रिजर्वेशन को वो डिवाइड कर सकते हैं कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में से 10% ही रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो ऐसे करके हरियाणा स्पेसिफिक बातें की जा रही हैं। साथ में देखो इनका एक ही कहना है मेन तो कि बोला हमने ज़मीनें दी हैं, हमारी ज़मीनें बहुत जा चुकी हैं, पर हमें कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, हमारे यूथ जो बेरोज़गार घूम रहे हैं, तो इसके चलते हमने ये दिया है। साथ में आर्टिकल 21 को इन्होंने दूसरे एंगल से यूज़ किया है कि राइट टू लाइवलीहुड जो है ना, इस पर तो कोई डिस्प्यूट है ही नहीं ना, तो हम हमारे स्टेट के लोगों को अगर ये प्रोविज़न देते हैं राइट टू लाइवलीहुड, तो इसमें किसी को प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। इससे सोशल और इकोनॉमिक सिक्योरिटी इंश्योर हो पाएगी हमारे स्टेट के लोगों की। तो ये चीज़ बोली जा रही है राइटर के द्वारा, ठीक है। बस Discussion यही खत्म है। Thank you very much.